देवलाल ठापुर पर चन्संपर्क देवलाल ठापुर के चुनाओ प्रचार करते हुए उनकी टीम दली राजहरा पहुची जहां उनका चुनाओ संचालान का काम समाल रहे संजय भाई बेस ने बताया कि देवलाल ठापुर मिललतार वेक्ति के धनी होने के साथ-साथ छोटे बड़े में पर्क नहीं समझते हैं श्याम जैसवाल ने अपने भाषण के माध्यम से लोगों बताया कि पहले प्राथमिक्ता यहां की जन्ता की समस्याओं को दूर करना है तो वहीं यूवा साथी संजय स्टिंग ने कहा कि देवलाल की चावी छाप में मोहर लगाकर भारी मत से जीत दिलाएं तो वहीं रोज शो करने पहुंचे मनोस्तिवारी में कांग्रेस पर जंकर प्रहाल करते होता कि कांग्रेस को गंगा जल लेकर चलना पड़ रहा है जन्ता परिवर्तन चाहती है मेरदली प्रत्याशी देवलाल धाकुर का कहना है कि पार्टी तो केवल प्रत्याशी चुनती पर विधाय को जनता बनाती है हम जनता के हर काम में खड़ा उत्रें तभी हमें जन प्रतिनीदी कहा जा सकता है अगर हम जनता की काम को जहां नहीं रखेंगे तो हमें जन प्रतिनीदी बनने का कोई हक्त नहीं है पहले ही मैंने कहा है कि मैं किसी भी चुनाओ लणने वाले प्रत्यासी कोई वैक्ति गतारोप नहीं लगाऊंगा सारी जनता यहाँ पर खुद बुधिमान है और यह सोच समझ के फैसला लेगी कि उनके उनकों दस सालों में उनने हमारे छेतर के लिए क्या किया है उनकी कितनी जो भी दुरगुड़ और अउगुण है इसका अकलन करके वोट करेंगे मुझे पूरा भरुसा है जब यहां की जनता इसका अकलन करेगी तो मिश्चित तोर पे यह दोनों राष्टी पार्टियों की जर्मानत जब थो भी दॉन्डियों है जीला पंचात अध्यक्स को कई सारे बनते रहते हैं लेकिन देवलाल ठाकुर जी जो है उनका सबसे महत्वकून चीज़ जो है सबसे नम्रता से मिलते हैं इस कारण जन जन में वो लोक्त्री हैं जनता उने अपना बड़ा भाई बेटा के रूप में पसंद करती है और उनको आशिरवाद देकर इस बार डॉन्डिल भारत से भी धान सबाम बेगी